नमस्कार। आपके उज्जवल भविष्य के लिए, आपकी सारी समस्याओं के समाधान के लिए, धन संबंधी, व्यापार संबंधी आपके कष्टों के निवारण के लिए अथवा आपकी पारिवारिक समस्याओं से, आपके कलेशों से बाहर निकालने के लिए आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर नीति शर्मा, ज्योतिष एवं वास्तु विशेषज्ञ, आपके अपने इस खास कार्यक्रम भाग्योदय में आपका स्वागत करती हूँ। जैसे कि आपको पता है कि हमारी श्रृंखला चल रही थी अंक शास्त्र के ऊपर, अंक ज्योतिष के ऊपर, और उसी श्रृंखला को आगे ले जाते हुए आज हम अंक नंबर सात और अंक नंबर आठ के बारे में विस्तार से आपको जानकारी देंगे और कैसे इन अंकों वाले व्यक्तियों को अपनी ज़िंदगी में कौन-कौन से पहलुओं को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, कौन-कौन से पहलुओं को आपको ख्याल रखते हुए अपनी पॉजिटिविटी को बढ़ाना चाहिए ताकि आप अपने जीवन में उच्च शिखर पे पहुंच पाएँ। चलिए बात करते हैं सबसे पहले अंक नंबर सात की। यदि आपका जन्म किसी भी माह की सात, सोलह या पच्चीस तारीख को हुआ है तो आपका मूलांक सात होगा। मूलांक सात के स्वामी ग्रह केतु हैं। मूलांक सात वाले व्यक्ति मौलिकता और स्वतंत्र विचार शक्ति तथा असामान्य व्यक्तित्व के मालिक होते हैं। ये शांत चित्त नहीं बैठ सकते, सदैव कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं। ये सदैव बदलाव की अपेक्षा करते हैं। यात्राओं के लिए इनका मन हमेशा उत्सुक रहता है। छत्रपति शिवाजी का मूलांक सात ही था। मूलांक सात वालों की कल्पना शक्ति बहुत तीव्र होती है। इनमें अभिव्यक्ति की अच्छी क्षमता होती है। ये स्वतंत्र रूप से और निडरता से साफ-साफ बात कहने में बिलीव करते हैं। अपनी बात बिल्कुल स्पष्ट रूप से ये बिना झिझक के बोल देते हैं। इनमें प्रबल आत्मविश्वास होता है, बहुत कॉन्फिडेंट लोग होते हैं। रविंद्रनाथ टैगोर का भी मूलांक सात ही था। मूलांक सात के साथ जो है सभी नंबरों में, सारे ही अंकों में सबसे ज़्यादा आध्यात्मिक पाया गया है, सबसे ज़्यादा स्पिरिचुअल होते हैं ये लोग। ईश्वर से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड होते हैं। ये हमेशा सच्चाई की खोज में प्रयत्नशील होते हैं। इनको हर चीज़ की डेप्थ चाहिए, हर चीज़ को डीपली स्टडी करने की इनकी आदत होती है। ये लोग समाज में प्रतिष्ठित होते हैं, बहुत नाम कमाते हैं, लेकिन ये कभी छोटी-छोटी बातों पर चिड़चिड़े हो जाते हैं, चिंता करके राई का पहाड़ बना लेते हैं। कोई भी छोटी सी बात को ये बहुत ज़्यादा खींच के अपनी मानसिक स्थिति को कमज़ोर कर देते हैं। इन्हें अपनी इस आदत पर संयम रखना चाहिए।
These people are accumulator of knowledge. Knowledge की इनको कीन डिज़ायर होती है। So these are these are accumulator of knowledge and wisdom and the intellectual and abstract thinker. बिल्कुल लीक से हट के सोचना इनकी आदत होती है। And they are mystic like अगर आपने सदगुरु जी को सुना हो तो वो सारे गुण आप नंबर सात वाले व्यक्तियों में देखेंगे। बहुत ही फिलोसफिकल आउटलुक होता है इनका। And they are very good writers too. बहुत अच्छा लिखते हैं, बहुत दार्शनिक इनकी सोच होती है। भौतिक विषयों के प्रति इनकी विशेष रुचि नहीं होती। अगर ये अतुल्य धन संपदा के मालिक भी हो जाएं तो ये अपने धन से बहुत ज़्यादा चैरिटी और डोनेशंस करते हैं। बहुत दान देने में, समाज की सेवा करने के लिए हमेशा अग्रसर रहते हैं, हमेशा तत्पर रहते हैं। इनको घूमने का बहुत शौक होता है, इनको अलग-अलग देशों में भ्रमण करने का बहुत शौक होता है। आप देखेंगे मूलांक सात वाले व्यक्ति बहुत ज़्यादा फॉरेन ट्रैवलिंग, वर्ल्ड टूर्स लगाते हैं। काफ़ी रहस्यवादी होते हैं अंक नंबर सात वाले व्यक्ति। इनको रहस्यों को खोजने की अत्यधिक इनको इनकी इच्छा होती है और उसमें बहुत आनंद का अनुभव करते हैं। हर चीज़ का रहस्य जानने की इनकी ललक बहुत स्ट्रांग होती है। साथ ही इनकी इंट्यूशन पावर भी बहुत अच्छी होती है। किसी भी स्थिति को ये पहले से भांप लेने की क्षमता रखते हैं। कोई भी आपत्तिजनक स्थिति आने से पहले इनको आभास हो जाता है। I have observed that normally seven peoples are very lucky ones. More who come there, come to their contact also become lucky. इनके साथ जो भी संपर्क साधता है उसकी भी किस्मत इन्हीं की तरह बलवान हो जाती है। There is so much positive vibrations around them. और अगर Ketu, if Ketu is not afflicted in their birth chart, they are very lucky people and इनके ऑरा में बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी होती है। असंभव को संभव करने की क्षमता अगर किसी अंक में है तो मूलांक सात में है। They make the impossible possible. बिल्कुल अपनी परिश्रम से, अपने ध्यान से, अपनी खोजी प्रवृत्ति से ये उस चीज़ को भी खोज निकालते हैं जो आपके लिए असामान्य लगता है। And they are excellent bosses. अपने सबॉर्डिनेट्स के साथ बहुत अच्छा संबंध बना के रखते हैं। कई बार मूलांक सात वाले व्यक्ति बाहर से काफ़ी कठोर प्रतीत होते हैं, बहुत हार्ड लगते हैं आपको बाहर से, लेकिन हृदय से ये बहुत संवेदनशील होते हैं। लोगों के प्रति इनकी भावनाएं बहुत प्योर होती हैं। चलिए जानते हैं ऐसी कौन सी चीज़ें हैं, कौन सी नेगेटिव एनर्जीज़ हैं जिनका इनको ख्याल रखना चाहिए, जिनसे इनको दूर रहना चाहिए। इन्हें अपनी सोच पर नियंत्रण रखना चाहिए। कई बार ये लीक से हटकर जो इनकी सोचने की प्रवृत्ति है, इनको ऐसी सोच में इनको बचना चाहिए ताकि ये सच्चाई के साथ अपने आप को उसके साथ संयम बना के चल पाएँ। साथ ही मूलांक सात वाले व्यक्तियों को कभी-कभी विपरीत स्थितियों में काफ़ी बेचैनी सी वो फील करने लगते हैं, रेस्टलेस हो जाते हैं, उससे इनको बचना चाहिए।
पैसे को इनको प्राथमिकता देनी चाहिए। They don't feel the importance of money. They should, because they should realize that money is the true outer manifestation of human creativity and endeavors. आपकी ये ह्यूमंस की नीड है आज की डेट में पैसे की, उसको इनको समझना चाहिए। कभी-कभी ये विचित्र धार्मिक अनुष्ठान बना लेते हैं, अपने ही रिलीजियस रिचुअल्स बना लेते हैं, उनसे इसको बच, उनसे इनको बचना चाहिए। बहुत ज़्यादा चैरिटी से बचना चाहिए। अपने कठिन समय के लिए थोड़ा सा धन संचय इनको ज़रूर करना चाहिए। मूलांक सात वाले किसी भी व्यक्ति के लिए आप अपनी धारणा बहुत जल्दी बना लेते हैं और बहुत जल्दी बदल भी लेते हैं। आपको ऐसे करने से बचना चाहिए। आप बहुत जल्दी किसी के लिए धारणा बदला ना करें। They should be more dynamic in their thoughts and actions. Static approach जो होती है वो इनको कई बार उसके लिए, उसकी वजह से इनको नुकसान का सामना करना पड़ता है। तो थोड़ी आप अपने एक्टिवनेस लेकर आइए, थोड़ी फास्टली आप अपनी अप्रोच करिए किसी भी स्थिति में। इनको घर के बाहर रहना बहुत पसंद होता है, जिसकी वजह से इनकी पारिवारिक जो लाइफ है, जो इनका होम एटमॉस्फेयर है, वो थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता है। इनको इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए, अपने परिवार को भी उतना समय देना चाहिए जितना ये पब्लिक डोमेन में डिवोट करते हैं। अगर मूलांक सात वालों की शिक्षा की बात की जाए तो ये कला एवं गुप्त विद्या में इनकी अधिक रुचि देखी गई है। इनको हर चीज़ जो सीक्रेट है उसको खोजने की आदत होती है। इनकी शिक्षा का स्तर अनुमान अच्छा देखा गया है, लेकिन धीरे-धीरे इनकी शिक्षा का स्तर में सुधारता आती है। बचपन में थोड़े अगर ये वीक भी हो स्टडीज़ में, बट धीरे-धीरे अपने परिश्रम से, अपनी इस खोजी प्रवृत्ति से इस शिक्षा में इम्प्रूव हो जाते हैं। चलिए बात करते हैं इनकी फाइनेंस की, इनकी आर्थिक स्थिति की। इनकी आर्थिक स्थिति अपनी मौलिकता के बल पर धन अर्जित करने की होती है, लेकिन दान पुण्य काफ़ी करते हैं, उसमें धन खर्च काफ़ी कर देते हैं, अतः इनकी आर्थिक स्थिति इस वजह से सामान्य ही रह जाती है। चलिए अब बात करते हैं कि इनके संबंध कैसे होते हैं। मूलांक सात के संबंधों की बात की जाए तो इनको इनके भाई बहनों के साथ अच्छा व्यवहार देखा गया है। अपने भाई बहनों के साथ ये बहुत अच्छी ट्यूनिंग करके चलते हैं। इनकी मित्रता प्राय बुद्धिजीवियों के साथ होती है, क्योंकि बहुत इंटेलेक्चुअल सोच होती है, तो हमेशा ये जो विवेकशील लोग हैं उनके साथ ही अपना सामंजस्य बना पाते हैं। अगर इनकी विवाह और प्रेम संबंधों की बात की जाए तो इस अंक के व्यक्ति प्रभावित जातक जो होते हैं वो प्रेम संबंध में इतने गंभीर प्रकृति के नहीं होते हैं। ये प्रेम का दिखावा तो नहीं करते, लेकिन इनके अंदर प्रेम खूब होता है। अपने आप को एग्जिबिट नहीं कर पाते, अपने इमोशंस को दिखा नहीं पाते अपने प्रेमी के प्रति। इनका वैवाहिक जीवन अगर केतु कुंडली में अच्छा हो तो प्राय सुखी देखा जाता है। अगर केतु कहीं से भी एफ्लिक्टेड हो, किसी बुरी पूरी ग्रह की दृष्टि हो, तो वैवाहिक जीवन में काफ़ी बाधाएं देखने को मिलती हैं। मूलांक सात वाली स्त्रियां विवाह करने से बचना चाहती हैं। इनको कई बार एकांत जीवन ज़्यादा प्रिय होता है।
चलिए बात करते हैं इनके व्यवसाय की, इनके प्रोफेशन की। कार्य क्षेत्र ऐसे कौन-कौन से प्रोफेशंस हैं जिनमें इनको तरक्की मिलेगी, जिनमें अगर ये अपना श्रम डालें तो इनका भाग्य प्रबल होगा। सर्वप्रथम क्योंकि ये काफ़ी सीक्रेटिव टेंडेंसी के होते हैं, सीक्रेट ज्ञान का इनको बहुत ललक होती है उसको जानने की, तो ज्योतिष एवं गुप्त विद्याओं में अगर ये अपना करियर चूज़ करें तो इनको सफलता मिलेगी। मैजिशियन होते हैं, जितने भी जादू के आप देखेंगे जो मैजिक करते हैं वो मूलांक सात वाले व्यक्ति होते हैं। सिनेमा और ड्रामा भी इनको काफ़ी पसंद आता है। साथ ही एविएशन, जो पायलट्स होते हैं, जो एयरफोर्स में कार्यरत होते हैं, वो सारे ऑफिशियल्स भी मूलांक सात वाले आप पाएंगे। शिपिंग का व्यवसाय इनके लिए काफ़ी लाभकारी रहता है। इनकी सोच की वजह से, इनकी दार्शनिक अप्रोच की वजह से ये आध्यात्मिक प्रचारक देखे गए हैं। एक्सपोर्ट इंपोर्ट का, इनको फॉरेन ट्रेडिंग का काम बहुत सूट करता है और साथ ही फॉरेन लोगों के साथ, दूसरी जाति के या दूसरे धर्म के लोगों के साथ इनका तालमेल बहुत अच्छा बैठता है। इनको एक्सपोर्ट इंपोर्ट बहुत ज़्यादा सूट करता है। जॉब जो फॉरेन कंट्रीज़ में अगर आप अपनी जॉब सोच रहे हैं, वहाँ पे जाके आप सेट होना चाह रहे हैं और आपका मूलांक सात है, तो आप अवश्य प्रयत्न करिएगा, आपको फॉरेन कंट्रीज़ में बहुत सफलता प्राप्त होगी। पेंटिंग, राइटिंग और पोइट्री का भी इनको बहुत शौक होता है। साथ ही मूलांक सात वाले व्यक्तियों को मछली पालन, फिशरी का बिजनेस बहुत सूट करता है, कोल्ड स्टोरेज का बिजनेस बहुत सूट करता है। केमिकल्स का बिजनेस, जितने भी केमिकल्स हम देखते हैं अलग अलग इंडस्ट्री जो प्रोडक्ट हैं, इंडस्ट्रियल केमिकल्स हैं, उस बिजनेस में काफ़ी राइज करते हैं। डेयरी प्रोडक्ट्स, दूध से संबंधित, दूध, दही, पनीर, ऐसा कोई भी आप व्यवसाय करना चाहें, इसमें जाना चाहें तो आप ज़रूर अपनी किस्मत आजमाइएगा, आपको आपको निश्चय ही सफलता प्राप्त होगी। चलिए जानते हैं ऐसी कौन सी बीमारियां हैं, ऐसी कौन सी डिसीजेज़ हैं जिसके लिए मूलांक सात वालों को सतर्क रहना चाहिए। नर्वस सिस्टम, उसका इनको ख्याल रखना चाहिए। साथ ही इनको इनडाइजेशन, एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है, खट्टी डिकार डकार आ सकते हैं, तो अपने पेट को आप थोड़ा नियंत्रण में रखिए, खाना पीना थोड़ा सोच समझ के करिए। आर्थराइटिस, गठिया की शिकायत भी इनमें देखी गई है। ब्लड सर्कुलेशन, रक्त से related high blood pressure, low blood pressure, ये सारी बीमारियां मूलांक सात वाले व्यक्तियों में पाई जाती हैं। चलिए अब हम जानेंगे कि ऐसे कौन से अनुकूल अंक हैं, ऐसे कौन से कंपैटिबल number हैं जिनके साथ आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी होगी। आप व्यापार में या विवाह में, प्रेम संबंधों में अगर आप जाना चाहें तो इन अंकों के व्यक्तियों के साथ अगर आप प्रोसीड करेंगे तो आपको निश्चय ही एक अच्छा अनुभव प्राप्त होगा। साथ ही इन तारीखों में भी अगर आप अपने शुभ कार्यों को निर्धारित करेंगे तो उन कार्यों में आपको निश्चय ही सफलता मिलेगी।
अंक नंबर नौ, छः, तीन और पाँच, नौ, छः, तीन, पाँच, इन चारों अंकों के व्यक्ति, मूलांक वाले व्यक्ति आपके लिए अत्यंत लाभकारी रहेंगे। चलिए जानते हैं ऐसा कौन सा रंग है जिसको धारण करने से आपको शुभता प्राप्त होगी, आपके बिगड़ते हुए काम भी बनने लग जाएंगे। जिन जिन दिन आप इन रंगों को, इन रंगों के कपड़े पहनेंगे या इन रंगों को किसी भी रूप में अपने साथ लेके चलेंगे, आपको निश्चय ही सफलता प्राप्त होगी। वो रंग है वाइट, पेल येलो, हल्का पीला रंग भी आपके लिए अत्यंत लाभकारी है। हरा और नीला, ये दोनों रंग अत्यंत लाभकारी हैं। केतु जो है वो दो कलर का मिक्सचर है, तो चेक्स में अगर आप ब्लैक एंड वाइट चेक्स पहनने का शौक है, आपको चेक्स शर्ट्स पहनने का शौक है, तो वो शौक को बनाए रखिएगा। आपके लिए ये शर्ट्स जो है चेक्स की, specially black and white colour की, बहुत ही भाग्य को, आपके भाग्य को प्रबल करती हैं। अपने इंपॉर्टेंट इंटरव्यूज़ में, इंपॉर्टेंट डेज में आप चेक्स जरूर पहनिएगा। चलिए जानते हैं ऐसा कौन सा भाग्य रत्न है, ऐसा कौन सा लक्की जेमस्टोन है जिनको, जिसको धारण करने से मूलांक सात वाले व्यक्तियों का भाग्य प्रबल होगा। कैट्स आई, लहसुनिया अगर आप धारण करेंगे तो आपको केतु की शुभता प्राप्त होगी। चलिए जानते हैं ऐसा कौन सा मेटल है, ऐसी कौन सी धातु है जो आपके लिए लाभकारी है। प्लैटिनम एक ऐसी धातु है जो केतु को बहुत स्ट्रॉन्ग करती है, मूलांक सात वाले व्यक्तियों के लिए भाग्यशाली है। तो प्लैटिनम की आप रिंग डा-, डाल सकते हैं, आप गले में चेन डाल सकते हैं, आप चाहे तो अपनी घड़ी को प्लैटिनम के मेटल में बनवा सकते हैं, तो आपको केतु की शुभता प्राप्त होगी। चलिए अब हम अपनी श्रृंखला को आगे ले जाते हुए अंक नंबर आठ की बात करते हैं। जिन व्यक्तियों का जन्म किसी भी माह की आठ, सत्रह एवं छब्बीस तारीख को हुआ है तो उनका मूलांक आठ है। आठ अंक का स्वामी शनि है। शनि कर्म के देवता हैं। अगर आपने आठ अंक को देखा हो तो आठ अंक का मतलब है ऐसे बनता है, this means what goes around will come around, what you will sow you will reap. आप जैसा कर्म करेंगे वैसा ही फल भोगेंगे। शनि कर्म के देवता हैं, वो जज हैं, वो आप, वो चाहते हैं कि आप अच्छे कर्म करें। आप जैसे कर्म करेंगे वैसे ही आपको शनि आपको फल देंगे। अगर आप देखें जजों की कुंडली में, वकीलों की कुंडली में, हम देखते हैं मैक्सिमम शनि और बुध की जो युति होती है वो काफ़ी अच्छे जज और वकील बनाते हैं। तो अगर आपको अपने जीवन में शुभता लानी है तो अपने कर्मों को आपको शुद्ध करना पड़ेगा, अच्छे कर्म आपको करने ही पड़ेंगे। ये व्यक्ति जो होते हैं आठ नंबर वाले व्यक्ति, प्राय अंतर्मुखी प्रवृत्ति के लोग होते हैं। ये लोग प्रचार प्रसार से दूर रहते हैं, एकनिष्ठ होकर अपने कामों में लगे रहते हैं। आठ नंबर वाले जो व्यक्ति होते हैं हर बात को गंभीरता से लेते हैं, वे निश्चल प्रवृत्ति के होते हैं। हमारे पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह का भी मूलांक आठ ही है।
शनि जो है अंतरिक्ष में सबसे धीरे आगे बढ़ने वाला ग्रह है। जैसे हमारी पृथ्वी सूर्य के इर्द गिर्द तीन सौ पैंसठ दिन में एक रेवोल्यूशन कंप्लीट कर लेती है, एक चक्कर लगा लेती है, शनि वही पूरी रेवोल्यूशन के लिए पूरे 30 साल लगाता है। तो ये बहुत स्लो रिजल्ट देता है। तो इस मूलांक वाले जो व्यक्ति होते हैं बहुत धीरे धीरे सफलता के पथ पे आगे बढ़ते हैं। इनको, इनके कामों में रुकावट काफ़ी आती देखी गई है। ये प्राय दुनिया के लिए महत्वपूर्ण कार्य करते हैं, अपनी तरफ से दुनिया के लिए सेवाएं करते हैं, लेकिन सामान, सामान्यतः इन लोगों को उनके कार्यों को अधिक महत्व नहीं दिया जाता, जिससे ये एकाकी और एकांत प्रिय हो जाते हैं, सबसे अलग थलग रहने लगते हैं, जिससे समाज में बिल्कुल कटे हुए महसूस करते हैं। ये किसी लक्ष्य को निर्धारित कर पूरा अवश्य करते हैं। इनकी डिटर्मिनेशन बहुत स्ट्रांग होती है, तो ये जो सोच लेते हैं वहाँ तक ज़रूर पहुँचते हैं, हर हाल में पहुँचते हैं, बट थोड़ा टाइम लगता है। शैने शैने ये मार्ग में आने वाली बाधाओं से कभी निराश नहीं होते, बहुत स्ट्रांग होते हैं, मनोबल बहुत स्ट्रांग होता है इन लोगों का, अगर शनि कहीं से भी पीड़ित ना हो। ये व्यक्ति या तो अत्यंत सफल पाए जाएंगे या अत्यंत असफल होंगे अपनी ज़िंदगी में। मध्य मार्गी कम ही मिलेंगे आपको, एवरेज लाइफ वाले शनि के लोग 8 नंबर वाले लोग नहीं मिलेंगे, या तो बहुत दुखी होंगे अपनी लाइफ में या फिर बहुत सक्सेस को प्राप्त होंगे। ज्योतिषी बीवी रमन का भी जो मूलांक है वो 8 ही है। अभिनेता धर्मेंद्र, डिम्पल कपाड़िया, ये सब 8 नंबर के बहुत अच्छे उदाहरण हैं। Number eight is the most result oriented of all the numbers. अपना इन्होंने जो भी निर्णय कर लिया उसका ये रिजल्ट अवश्य देते हैं आपको। ये संसारिक व आध्यात्मिक संतुलन बहुत अच्छा बना के रखते हैं, बहुत अच्छा बैलेंस बना के रखते हैं। ना ही बहुत ज़्यादा भौतिक सुखों की तरफ इनका रुझान होता है, ना ही बहुत ज़्यादा आध्यात्मिक होते हैं। तो हर चीज़ को बैलेंस में, संतुलित फॉर्म में ये कैरी ऑन करते हैं। Number eight people are quite powerful and ambitious ones. They are very money conscious. If their Saturn is exalted or in own sign or aspected by benefic planet in their birth chart, they are very powerful people. पैसे की कंडीशन बहुत अच्छी होती है इनकी। इनके सपने काफ़ी ऊंचे होते हैं। They are very big dreamers, big plans बनाते हैं अपनी लाइफ में। कभी-कभी ये जुए में भी सक्रिय पाए गए हैं, गैम्बलिंग के प्रोफेशन में भी इनको देखा जाता है। These people are quite understanding, इनकी अंडरस्टैंडिंग लेवल बहुत अच्छी होती है और अपना किसी भी कार्य, कोई भी ड्यूटी को, कोई भी काम में अगर ये लग गए हैं तो उसको पूर्ण निष्ठा से, ईमानदारी से, पूर्ण भाव से, समर्पण से निभाते हैं। बहुत इंटेंस होते हैं, गंभीर होने के कारण अपने कार्य के प्रति बहुत सीरियस होते हैं। अपने जीवन की कठिन से कठिन विपरीत स्थितियों को झेलने की क्षमता अगर किसी अंक में है जो बहुत खूबी से अपने डाउनफॉल को, अपनी विपत्तियों को झेल जाता है, वो है अंक नंबर 8 में। ये घबराते नहीं हैं, इनकी सहनशीलता बहुत स्ट्रांग होती है।
चलिए बात करते हैं अंक नंबर आठ की शिक्षा कैसी होती है। नंबर एट की अगर शिक्षा की बात की जाए तो ये लोग प्राय अच्छी शिक्षा को प्राप्त करते हैं, लेकिन शिक्षा के लिए इनको थोड़ा संघर्ष करना पड़ता है। लेकिन ये वो लोग हैं जो कठिनाइयों के सामना करने से घबराते नहीं हैं। कितनी भी विपरीत स्थिति हो, ये अपनी लगन से, अपनी डेडिकेशन से उच्च शिक्षा को प्राप्त करते हैं। अब हम बात करेंगे कि इनकी आर्थिक स्थिति कैसी होती है, फाइनेंस कैसा होता है अंक नंबर आठ का। इनकी आर्थिक स्थिति की बात की जाए तो वो अगर शनि एफ्लिक्टेड नहीं है, शनि बहुत अच्छा है कुंडली में, तो अच्छी देखी जाती है। इनको धन संचय करने की अच्छी आदत होती है, सेविंग्स में बिलीव करते हैं, बहुत ज़्यादा फिजूल खर्चा करने में ये बिलीव नहीं करते हैं, तो इसलिए इनकी सेविंग्स अच्छी हो जाती हैं। बहुत सोच समझ के ये अपना धन कहीं खर्च करते हैं, धन को इकट्ठा करके ये अपना बैंक बैलेंस अच्छा क्रिएट कर लेते हैं, तो धनवान होते हैं। लेकिन ये भी सच है कि इनको जो स्टेबिलिटी पैसे की जो आती है, to achieve that financial stability, इनको काफ़ी लेट मिलती है लाइफ में और बहुत हार्ड वर्क के साथ मिलती है, ऐसे सहज नहीं मिलती है। इनको कठिन परिश्रम करना पड़ता है अपनी सेविंग्स को बढ़ाने के लिए। चलिए अब बात करते हैं अंक नंबर आठ की, जिसका मूल ग्रह शनि है, इनके संबंध कैसे होते हैं। यदि इनके संबंधों की बात की जाए तो सामान्यतः मूल अंक आठ वाले व्यक्ति अपने मित्र और परिजन या अपने भाई बहनों से सामान्य सा रिश्ता ही मेंटेन करते हैं, सामान्य रहते हैं। पिता से मतभेद होने की संभावना रहती है। इनके मित्र बहुत कम आप देखेंगे। इनसे जो इनसे लाभ भी, इनको मित्रों से जो है लाभ भी बहुत कम प्राप्त होता है। ये सोचते हैं कि अगर ज़रूरत के टाइम इनका मित्र, अगर इनको ज़रूरत हो तो उस समय मित्र सामने नहीं आता। यदि इनके विवाह की बात की जाए, प्रेम संबंधों की बात की जाए, तो इनके प्रेम संबंध स्थायी नहीं रहते हैं, थोड़ी वेरिएशन होती है। कई बार तो ये मन ही मन प्रेम करते रहते हैं और सामने वाले को अपनी मन की स्थिति जागरूक ही नहीं कर पाते हैं। लेकिन मूलांक वाली जो स्त्रियां होती हैं, प्रेम संबंधों में थोड़ी होशियार पाई गई हैं। प्राय देखा जाता है कि अगर सप्तम भाव और सप्तमेश पर शुभ दृष्टि ना हो तो इनका विवाह देरी से भी होता है, लेट, क्योंकि शनि देरी का कारक है। लगभग उनतीस और तीस वर्ष की उम्र में इनका विवाह होता है। जब शनि की पहली साइकिल, प्रथम साइकिल जब एक बार वो तीस साल का जब एक राउंड सूर्य के इर्द गिर्द पूरा कर लेता है, उसके बाद इनका विवाह संपन्न होते देखा गया है। गृहस्थ जीवन के सुखी होने की में इनको व्यवधान आ सकता है। परस्पर अनबन बहुत रहती है दोनों स्पाउसेस के बीच में, हस्बैंड वाइफ के बीच में थोड़ी मतभेद काफ़ी रहता है। संतान भी कम होती है या देर से होती है, लेकिन संतान इनकी धन संग्रह करने में सहयोग करती है। चलिए हम बात करते हैं ऐसी कौन सी नेगेटिव ऊर्जा इनके पास होती है कि इन चीज़ों का इनको प्रिकॉशन रखना चाहिए ताकि इनको शनि की शुभता प्राप्त हो।
इन ये they are very hesitated people, बहुत हेजिटेशन करते हैं किसी भी काम को करने के लिए, किसी से भी बात करने के लिए, लोगों से संपर्क साधने के लिए इनको कुछ घबराहट होती है। उस हेजिटेशंस को इनको छोड़ना चाहिए ताकि ये इनको ज़्यादा सोशलाइज होना चाहिए। They should try to become more static also. इनको लोगों के साथ संपर्क साधने चाहिए, उनके साथ अच्छे व्यवहार, अपनी जो हिचक है उसको छोड़ना चाहिए। They should not try to become static, should try to become more dynamic in approach. थोड़ा एक्टिवनेस लाएं, लोगों को के साथ जुड़ने के लिए अपनी तरफ से एफर्ट्स डालिए, आपको निश्चय ही सफलता मिलेगी, पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी। और ऊपर डिपेंडेंसी कई बार करने लग जाते हैं लोगों पे, अपने घर में, अपने डे टू डे लाइफ के लिए, अपनी बीवी पे, हस्बैंड है तो अपनी वाइफ पे, वाइफ है तो, तो अपने हस्बैंड पे, अपने रिलेटिव्स पे, अपने फ्रेंड्स पे, अपने सबॉर्डिनेट्स पे इनकी डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा होती है। इनको चाहिए थोड़े सेल्फ डिपेंडेंट बने, खुद से सीखने की कोशिश करनी चाहिए। Number eight people are very pessimistic in nature. जो इनको निराशावादी सोच है उसको त्यागना चाहिए, ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच रखनी चाहिए, आशावादी होने का प्रयत्न करें, पॉजिटिविटी को आप ढूंढिए और नेगेटिविटी से बाहर निकलिए, आपको अवश्य सफलता मिलेगी। बहुत ही ऊंचे पहाड़ी क्षेत्र और बहुत ही गहरे पानी में डीप, अगर आपको डाइविंग का शौक़ है या पहाड़ों पे काफ़ी ऊंचा चढ़ने का शौक़ है, उससे बचिए। आपके जीवन को ऐसी जगहों से खतरा है। अकेले रहने की आदत, लोनलीनेस की आदत को आप छोड़िए, उसको चेंज करिए और अपने ही जैसे लोगों की विचारधाराओं के साथ आप थोड़ा समय बिताना स्टार्ट करिए, ताकि आप लोनलीनेस से बाहर निकलें, आप अकेलेपन से बाहर निकलें और अपने जो आप विचार साझा करेंगे उससे आपको पॉजिटिव ऊर्जा प्राप्त होगी। तो अपने ही विचारधारा वाले लोगों के साथ आप उठना बैठना प्रारंभ करिए। चलिए अब हम बात करते हैं अंक नंबर आठ वाले व्यक्तियों को कौन से व्यवसाय, कौन से प्रोफेशन में अपनी किस्मत को आजमाना चाहिए ताकि उनको पूर्ण सफलता, टॉप शिखर पे अपने प्रोफेशन पे पहुंचे। इसकी अगर आप चॉइस अगर आप अपने अंक के अनुसार, अपने ग्रह के अनुसार करेंगे तो आपको निश्चय ही सफलता मिलती है। आपने आजकल देखा कि इंश्योरेंस का काम काफ़ी ज़्यादा भारत देश में प्रचलित हो गया है। अगर आपका अंक नंबर आठ है तो आप इंश्योरेंस के बिजनेस में जा सकते हैं, वहाँ पे आप नौकरी कर सकते हैं, आपको निश्चित सफलता प्राप्त होगी। दूसरा जो कार्य क्षेत्र है जिसमें आठ नंबर के व्यक्तियों को सफलता मिलती है वो है एग्रीकल्चर, खेती बाड़ी के काम में। एज अ फार्मर अगर आप कोई काम करते हैं तो आपके लिए बहुत हितकारी रहेगा। शनि क्योंकि जज है, वो आपके सही गलत को बिल्कुल ट्रांसपेरेंट कर देता है। दूध का दूध पानी अगर कोई करता है तो वो एक ग्रह करता है, वो है शनि। इसलिए जुडिशरी का जो काम है, अदालत का जो काम है, as a lawyer, as a जज अगर आप अपना कार्यक्षेत्र चुनना चाहते हैं तो निश्चय ही, अवश्य ही आपको सफलता प्राप्त होगी। Cement industry is also very good for number eight people.
कोयले की खानों से अगर आपको कोई काम है, माइंस के साथ काम है, लकड़ी जो डेड हो जाती है, Shani is also the dead part. जब लकड़ी को डेड पार्ट जो है वो टिम्बर है, लकड़ी का अगर आप कोई भी व्यवसाय करते हैं, फर्नीचर का कोई काम करते हैं और आपका मूलांक आठ है तो आपको सफलता निश्चय प्राप्त होगी। कंस्ट्रक्शन का काम, निर्माण का काम, जितनी भी बिल्डिंग्स बनाने का काम है, उसमें आप अपनी किस्मत आजमाइए, बहुत अच्छा रहेगा। प्रिंटिंग और पब्लिकेशन का काम, प्रकाशन का काम भी आपके लिए हितकारी रहेगा। ट्रैवल एंड टूरिज्म, यात्रा और पर्यटन आपके लिए अच्छा है। साथ ही शनि जो है तेल का कारक है, आपने देखा होगा शनि के उपाय में हम शनि भगवान को तेल अर्पण करते हैं। तो ऑयल से रिलेटेड काम, पेट्रोलियम का काम, जो भी खदान ज़मीन के नीचे से आते हैं, वो सारे काम आठ नंबर वाले व्यक्तियों के लिए बहुत लाभकारी रहते हैं। आयरन का काम, लोहे का व्यापार आपके लिए बहुत अच्छा है। जो सरिया हम यूज़ करते हैं कंस्ट्रक्शन में, अगर आप उसके बिजनेस में जाना चाहते हैं या लोहे से संबंधित जितने भी कार्य हैं, आठ नंबर वाले अंकों को शिखर पे पहुंचा देते हैं। ऑकल्ट साइंस, गुप्त विज्ञान में आठ नंबर वाले अंकों की विशेष रुचि रहती है। अगर इसमें आप अपना करियर आजमाना चाहते हैं तो ज़रूर आजमाइएगा। मेडिसिन, दवाइयों में भी इनको सफलता प्राप्त होती है। शनि जो है वो चमड़े का भी कारक है, क्योंकि मैंने आपको बताया जो चीज़ डेड हो जाती है that is Saturn. तो जब कोई जानवर मर जाता है और उसकी चमड़ी का जब हम चमड़ा बनाते हैं तो वो शनि, उस शनि तत्व आ जाता है उसमें। तो लेदर गुड्स का अगर आप काम करते हैं, ये व्यवसाय आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। As an engineering, number eight people will succeed in their lives. Railway की नौकरी अगर आप चाह रहे हैं या रेलवे से आप कहीं भी किसी भी रूप में रेलवे प्रणाली से अगर आप जुड़े हुए हैं तो आपके लिए हितकारी रहेगा। साथ ही स्टोन्स के काम, पत्थर के काम, मार्बल्स के काम, जितने भी हम कंस्ट्रक्शन में पत्थर यूज़ करते हैं उससे रिलेटेड कोई भी काम हो या फिर मूर्ति बनाना, कार्विंग का काम, ये सब शनि वालों के लिए अत्यंत लाभकारी है। अब हम बात करेंगे अंक नंबर आठ को ऐसी कौन सी बीमारियों से बचना चाहिए, ऐसी कौन सी अपनी बीमारियों का एहतियात रखना चाहिए जो इनको घेर सकती हैं। सबसे ज़्यादा क्योंकि शनि की वजह से कई बार डिप्रेसिव टेंडेंसी हो जाती है, इनको चिंता बहुत करने लगते हैं, एंजाइटी की प्रॉब्लम होने लगती है, उससे आप बचिएगा। डिप्रेशन से भी बचिए, उदास होने की आपको कोई आवश्यकता नहीं है, समय के अनुसार आपको निश्चय सफलता प्राप्त होगी। सिर दर्द की शिकायत भी इनमें देखी जाती है। पैरालिसिस, पक्षाघात भी इनमें कई बार पाया जाता है अगर शनि कहीं से भी पीड़ित हो। रूमेटिज्म, गठिया की प्रॉब्लम अगर शनि पीड़ित होता है कुंडली में तो इन लोगों में देखी जाती है।
अब हम बात करेंगे आपके लिए ऐसे कौन से रंग हैं जिनको अगर आप धारण करें किसी भी रूप में अपने साथ लेके चलें, शनिवार वाले दिन इस रंग के आप वस्त्र पहने, अगर कुछ नहीं कर सकते तो इस रंग का एक आप छोटा सा टुकड़ा अपनी जेब में भी रखेंगे तो इस रंग की आपको जो शुभता है, 8 number की शुभता बढ़ जाएगी, आपको आपके कष्टों की जो फ्रीक्वेंसी है वो कम हो जाएगी। Grey colour is very good for you. Blue और पर्पल कलर, नीला और बैंगनी रंग भी आपके लिए अत्यंत लाभकारी है। शनि का जो मूल रंग है वो काला है। Black colour is very much lucky for number eight people. अब हम बात करेंगे ऐसा कौन सा रत्न, ऐसा कौन सा स्टोन है जिसको धारण करने से आपका शनि स्ट्रांग हो जाएगा। ब्लू सफायर, जिसको हम नीला पुखराज या नीलम के नाम से जानते हैं, वो अगर आप शनिवार वाले दिन शुक्ल पक्ष के दिन शनि के होरा में सुबह छः बजे के पास अगर आप इस फिंगर में धारण करेंगे तो आपका शनि बलवान हो जाएगा, क्योंकि इसी के नीचे शनि का माउंट रहता है और यहाँ से शनि की लाइन भी आती है, तो आपकी किस्मत जो है वो स्ट्रांग हो जाएगी नीलम धारण करने के साथ। आपके लिए जो सबसे शुभ मेटल है, जो सबसे लकी मेटल है, वो है आयरन, लोहा। लोहे के छल्ला भी अगर आप इस फिंगर में अगर आप नीलम नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं किन्हीं कारणों की वजह से, तो आप लोहे का छल्ला भी धारण कर सकते हैं, शनि आपका शुभ होगा। आज हमने चर्चा करी अंक number सात एवं आठ के बारे में। आने वाले एपिसोड में हम चर्चा करेंगे अंक number नौ के बारे में। मेरे को इस बात के लिए काफ़ी क्वेरीज आ रही हैं कि आपकी श्रृंखला कई बार हम मिस कर जाते हैं, हम का कैसे पता चले कि आपने कौन से अंक को कब प्रसारण किया है, कई बार आप लोग देख नहीं पाते हैं। तो CCN का यूट्यूब चैनल भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें हमारे सारे एपिसोड्स अपलोड होते हैं। साथ ही अपनी कुंडली का आप डिटेल में निरीक्षण करवाइएगा, उस पर एनालिसिस जो है डिटेल में कराइएगा, ताकि आपको पता चल सके कि कौन से ग्रहों की दशा से आप गुजर रहे हैं, कौन से ग्रहों के अशुभ प्रभाव आप पे पड़ रहे हैं और कैसे उन अशुभ प्रभावों का निवारण होगा, समस्याओं का समाधान होगा। इसको आप डिटेल एनालिसिस ज़रूर कराइएगा। जनरल में आपको सारी रेमेडीज़ इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करा रही हूँ। आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। हमारा एक ही ध्येय है कि आपकी सारी संकटों का निवारण हो, आपकी समस्याओं का समाधान हो, आप जीवन में उच्च शिखर पे पहुँचें। इस ध्येय के साथ, इस प्रेरणा के साथ, इस आश्वासन के साथ, इन प्रयासों के साथ मैं आपसे आज्ञा लेती हूँ। हमारे साथ जुड़े रहिएगा हमारे आने वाले एपिसोड भाग्योदय में। नमस्कार।